देखो तीन टॉपिक है हमारे, एक है rural development and Panchayati Raj. तो रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट किसके लिए काम करेगा? Poverty elevation. अब यहाँ पे कुछ कुछ स्कीम्स है, दीनदयाल अंत्योदय योजना, नेशनल लाइवलीहुड मिशन। तो जो लाइवलीहुड मिशन है ना, लाइवलीहुड का मतलब तो ये है सीधा सीधा कि एक इंसान को इस लेवल पे लेकर जाना कि अपनी लाइवलीहुड वो खुद अर्न कर पाए बाद में फ्यूचर में, यही है ना। देखो लाइवलीहुड तो दो तरह की स्कीम होती है। एक तो स्कीम देते हैं हम जिसको बोलते हैं कि टारगेट ग्रुप को कुछ ना कुछ प्रोवाइड कर दो, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन, वो तो एक स्पून फीडिंग हो गई। एक में एक कोशिश सरकार ये करती है इनको कुछ सिखाओ, समझाओ, केपेबल बना दो, स्किल्ड बना दो। अच्छा, इसके इसके अंदर देखो ना एक्चुअल में है क्या है, देखो जैसे क्या है कि सबसे पहले क्या हमारे पास फैमिली, फैमिली में फैमिली के हम ऑटोमेटिकली क्या बन जाते हैं, मेंबर्स। और देखो काफी हद तक हमारी नीड को पूरा करना किसका काम है, फैमिली का, एक टाइम तक ही है ना। और दूसरा किसके पार्ट बनते हैं हम, अपने आप ही ना चाहते हुए क्या बनेंगे, स्टेट का। आपको काम देना या तो काम है फैमिली का, बिजनेस में बिठा दो, खेती बाड़ी करा दो। दूसरा किसका काम है, स्टेट का, जिसके लिए हम स्ट्रगल कर रहे हैं। और देख रेख करना, आपको सेफ्टी प्रोवाइड करना, सारा इन दो का काम है, बीच वाला सब कुछ नहीं है। सच्चाई तो यही है ना, या तो फैमिली देगी आपको जो देगी, या तो कौन देगी, स्टेट। तो अब हो सकता है कि कुछ चीज ऐसी है फैमिली से नहीं हो रही है, स्टेट प्रोवाइड नहीं कर पा रही है, तो एक बीच का रास्ता क्या निकलता है कि एक काम करो, क्या बना दो, सिविल सोसाइटीज। अब सिविल सोसाइटी का पार्ट बनना ना बनना हमारे लिए ऑप्शनल है। फैमिली और स्टेट का तो हमारे लिए क्या है, कंपलसरी तो क्या है, ऑटोमेटिक है। बट सिविल सोसाइटी अगर आपको लगता है कि बेनिफिशियल है तो हम किसका पार्ट बन जाता है, सिविल सोसाइटी। तो आपके सिलेबस सिविल सोसाइटी है मेंस में, तो इसमें क्या है, एक तो हो गया क्या, सेल्फ हेल्प ग्रुप, ठीक है जी, और क्या हो गया, एनजीओज, और क्या हो गया, प्रेशर ग्रुप्स। तीन तरह के है मेनली। अब जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है वो ये बोलता है कि अगर फैमिली हमारे लिए काम नहीं कर रही है, अगर स्टेट हमारे लिए काम नहीं कर रही है, हम खुद की ही एक छोटी सी यूनिट बना देते हैं। हम खुद की एक छोटी सी यूनिट बनाएंगे तो हमारा देखो ये जो जो छोटी सी यूनिट बनेगी ना सेल्फ हेल्प ग्रुप की, सबसे पहले क्या होगा, वो लाइक माइंडेड पीपल हो गए, और वो इकट्ठे होके क्या करेंगे, वो एक common common area find out करेंगे और उस कॉमन एरिया से क्या निकालेंगे वो, जॉब अपॉर्चुनिटी फॉर देमसेल्व्स। समझ रहे हो बात को? ना सरकार से मांग रहे हैं ना फैमिली से मांग रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं? खुद के लिए जनरेट कर रहे हैं क्या, जॉब। अगर देखो ये सेल्फ हेल्प ग्रुप कर रहे हैं तो इसमें सबसे ज्यादा खुशी किसको होनी चाहिए? स्टेट को, क्योंकि किसका बर्डन कम हो रहा है? स्टेट का। तो स्टेट बोलते हैं कि एक बात है कि एक बात है, हम ये काम करते हैं, हम आपको सपोर्ट करते हैं, we are supporting you in term of finance, और कुछ ऐसी टेक्निकल प्रॉब्लम ना आ जाए आपको कोई माने ही नहीं। तीसरा होता है कि हमें हमेशा एक रेगुलर रूटीन पर फंड चाहिए, पैसा चाहिए, फंड चाहिए, तो उसके लिए स्टेट क्या बोलती है, हम आपका क्या खोलेंगे, अकाउंट। तो जो जो स्टेट की जो सोसाइटी एक्ट होती है उसमें पहले रजिस्टर हो गया हम, रजिस्ट्रेशन के बाद क्या हो गया, हमें एक ऑथेंटिक पार्ट माना जाएगा ना सोसाइटी का। दूसरा क्या मिल गया हमें, अवेयरनेस मिल गई, वो बैंक से लोन मिलना स्टार्ट हो गया। और तीसरी चीज सरकार क्या बोल रही है कि हम आपको फाइनेंशियली भी असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे। इनिशियल जो पैसा चाहिए ना, अब सेल्फ हेल्प ग्रुप पर ठीक है, हमने डिसाइड कर लिया कि हम जितने भी फेस्टिवल होंगे इंडिया में उनके लिए हम दिए बनाया करेंगे, बट इनिशियल इन्वेस्टमेंट तो चाहिए, वो भी कौन देगा, मैं, स्टेट। तो जो सेल्फ हेल्प ग्रुप और ये जो एन जी ओ है, चलो एन जी ओ तो किसके लिए करता है, दूसरे के लिए काम करता है, नो प्रॉफिट नो लॉस, है ना। प्रेशर ग्रुप करता है कि एक पर्टिकुलर ग्रुप के बारे में बताता है, स्टेट के तक उसकी बात पहुंचाता है और स्टेट की बात उस तक पहुंचाता है, नो प्रेशर ग्रुप हो गया। तो इसमें जो सबसे सीधा है वो है आसान वाला काम कौन सा है, सेल्फ हेल्प ग्रुप। समझ रहे हो बात की क्या बोल रहा मैं। अब दूसरा क्या है कि देखो कुछ कंट्री ऐसी भी है ना जिस पे ज्यादा ध्यान इस पे ही दिया जाता है, इस पे ही अगर इन तीनों को स्ट्रॉन्ग किया जाए तो क्या हो जाएगा, स्टेट के ऊपर बर्डन कम पड़ जाएगा और स्टेट और लोग काम करना स्टार्ट कर देंगे, अपने इंटरेस्ट से काम करेंगे सभी लोग। जो भी मैं बात कर रहा था किसकी, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन, तो ये इस गैप की बात करता है, फैमिली और स्टेट के बीच में भी कुछ हो सकता है, बट वो अकेले नहीं होगा, किसके लिए होगा, एक ग्रुप पे होगा वो, और उसके लिए सरकार सरकार आपको रजिस्टर भी करवाएगी, फंड भी देगी। और अब एक दिन ऐसा आ जाएगा यही लोग क्या करेंगे, आपस में पैसा इकट्ठा कर देंगे। अभी उन्होंने पैसा कमाया, फिर बिजनेस में और एक्सपेंड किया, फिर बीच में क्या करेंगे, अपने में अपने में से क्या करेंगे, एक दूसरे के लिए लेंडिंग करना स्टार्ट कर देंगे, लोन देना स्टार्ट कर देंगे, वहां से फिर रेवेन्यू जनरेट करना स्टार्ट कर देंगे। तो कंसेप्ट तो बड़ा अच्छा है। तो इसको क्या बोलते हैं, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन। समझ गया जी बात। उसी तरह से क्या होगा, अर्बन लाइवलीहुड मिशन। तो दो हज़ार तेरह में ये स्टार्ट हुआ था और Ministry of Rural Development, Government of India, और reduce the poverty, gain full self employment. Motto है गरीबी को काम कर खत्म करना, और किसके द्वारा, gainful self employment and skill wage employment opportunity for sustainable livelihood. तो सस्टेनेबल क्यों हो जाएगा ये? क्योंकि अब ये ग्रुप क्या क्या करेंगे, ये चलते रहेंगे, कई सालों तक चलते रहेंगे। आपने सुना है एक सबसे बड़ा सेल्फ हेल्प ग्रुप है यहाँ पे, सेवा, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वुमेन एसोसिएशन, इसका नाम है इला भट्ट, ये बहुत फेमस नाम है। ये एग्जाम्पल के तौर पर आप कोट कर सकते हो, है ना, जब आप पैसे वगैरह लिखते हो। N R L M is being implemented across the state. Six block, अब क्या कर रहा है देखो, ये वुमेन एम्पावरमेंट। अब ऐसा भी नहीं सिर्फ वुमेन के लिए ही है, सभी के लिए है। Himachal Pradesh has more than नौ सौ सतासी वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप और eight seventy three village group, village village group है। फिफ्टीन क्या है, cluster level federation has been formed under the N R L M program. Women self help group have been provided with the financial assistance. क्या दिया जा रहा है इनको? Financial assistance uh, in the form of startup fund, revolving fund and community investment fund. देखो तीन शब्द है यहाँ पे, तीन तरह के फंड सरकार प्रोवाइड करेगी। स्टार्टअप फंड क्या हो गया, जब स्टार्ट करना है, एक है रिवॉल्विंग फंड। रिवॉल्विंग फंड पता है क्या होता है ना, कि आपको पैसे की जरूरत पड़ेगी, हमने क्या कर दिया, आपको तुरंत दे दिया पैसा, एक लाख रुपए दिया, एक लाख रुपए दिया उस ग्रुप को, उन्होंने क्या कर दिया, अगले छह महीने में वापस कर दिया, अपना काम निकाला। अब जैसे मान लो दिवाली आ गई, दिवाली के उन्होंने क्या कराना है, वो लैंप्स बनाना है, जल्दी जल्दी से लैंप बनाए, लाख रुपए सरकार ने दिए और लैंप बेचे, और उसमें उनको कितने मिल गया है, प्रॉफिट हुआ दो लाख बन गए उनको, एक लाख सरकार को वापस कर दिए और अपने पास प्रॉफिट कितना हुआ, एक लाख। अब उस बैंक की नजर में, सरकार की नजर में ईमानदार हो गए। अगली बारी आ गई होली, अब सोचते हैं कि हम क्या करते हैं, अपने वो बनाते हैं, कलर्स बनाते हैं, अगली बारी फिर इनको लोन मिलेगा। समझ रहे हो कौन सा लोन हो गया, रिवॉल्विंग लोन हो गया। मतलब आपको अपने पास रखना नहीं है, वो थोड़ा काम करा महीने दो महीने साल, और उसका फिर वापस कर दो, फिर अगला फिर ले लो, फिर वापस करो, फिर अगला फिर ले लो। और एक हो गया कौन से वाला, कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट फंड। और कई बार क्या करते हैं वो एक पूरी कम्युनिटी के लिए इन्वेस्ट करना है, फंड हो गया, एक स्टार्टअप फंड, रिवॉल्विंग फंड, और तीसरा कौन सा हो गया, कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट फंड। तो अब देखो ना, ये सबसे अच्छी स्कीम होती है अगर सरकार इनको प्रमोट करे, क्योंकि इसमें क्या है, किसी को ऐसा नहीं कि स्पून फीडिंग नहीं करवाई जा रही है, जिसके अंदर करने की है क्षमता वो करेगा फिर अच्छा। अब the incentive being provided to self help group are the under, तो क्या क्या इंसेंटिव मिलता है इनको, तीस लाख तक का मिलेगा लोन, कितने परसेंट पे, सात परसेंट पे, ती, तीन लाख तक का। और S H G availing capital subsidy under S G S Y in their existing credit outstanding will not be eligible for benefit under the scheme. ये पता क्या बोल रहा है, एक स्कीम और भी है, ये कौन सी है, स्वर्ण जयंती स्वरोजगार योजना। जो लोग बेनिफिट पहले किसके अंदर ले रहे हैं एस जी एस वाई के लिए, उनको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। दूसरी बात ना, एक ही मिलेगा ना, या तो यहाँ मिलेगा या तो वहां मिलेगा। अब ये बोल रहा है कि तीन कैटेगरी, दो कैटेगरी में आई है, category one and category two. Category one में कौन सी रखी है स्टेट? कांगड़ा, मंडी, शिमला, ऊना, जिसमें सात परसेंट का मिलता है क्या इनको इंटरेस्ट। अगर ये अपना लोन समय समय पर वापस करेंगे तो तीन परसेंट इनको क्या मिलेगी और छूट मिल जाएगी। वैसे तो कितना लोन इनको सात परसेंट, अगर वो बिल्कुल टाइम के अकॉर्डिंगली लोन की लोन वापस कर देते हैं तो कितना मिलेगा इनको और बेनिफिट, तीन परसेंट का इंटरेस्ट में सब्सिडी। और कैटेगरी टू में अदर स्टेट आती है, हिमाचल के ऊपर नहीं है, उसमें सात परसेंट है, बट इनमें मिनिमम कितना लाया जा सकता है, five point five percent. Clear है जी। नेक्स्ट है financial aid through revolving fund. तो ये क्या हो गया, कम्युनिटी एक रिवॉल्विंग फंड हो गया और एक हो गया क्या, कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट फंड। तो रिवॉल्विंग फंड में कितना आएगा, पंद्रह हजार रुपए। हाँ देखो, if a group regularly hold meeting, keep record of saving, interpersonal loan and repayment. अगर वो ग्रुप प्रॉपर काम करता रहे, अपनी मीटिंग्स करता रहे, सेल्फ हेल्प ग्रुप बन गया, पैसे ले ले बाद में खुद मिले ही नहीं, रिकॉर्ड्स रखता रहे, और inter interpersonal loan and repayment क्या करेंगे वो आपस में लोन देंगे, तो स्टार्टअप फंड में मिलता रहता है कितने तक, are provided two lakh five thousand two thousand five hundred and यह है विलेज ऑर्गेनाइजेशन, पैंतालीस हजार इनको मिलता है स्टार्टअप के लिए। और रिवॉल्विंग मैंने बताया था कितना है, टेन टू फिफ्टीन। एक शब्द लिखा है फिर Panchsutra for last three month. Panchsutra मतलब पता क्या यहाँ पे ना, पांच सूत्र बताया इनको ना, पांच सूत्र मतलब है कि एक तो आप मीटिंग करो, रिकॉर्ड रखो और उसको उस पैसे को अपने पास होल्ड ना करो, क्या कर दो आगे इन्वेस्ट कर दो। अगर इन्वेस्ट नहीं करना तो किसी को लोन दे दो। तो उसे पांच बातें बताई गई इनको, जो पांच चीजें मेंटेन करना है। सबसे पहले क्या हो गया, रजिस्टर को मेंटेन करना, मीटिंग रखना, उस फंड को क्या करना, इन्वेस्ट करना, इन्वेस्टमेंट ना करना है तो किसको क्या करना, लोन देना। तो अगर जो रेगुलर इस चीज को मेंटेन कर रहा है उसको क्या मिलता रहेगा, रिवॉल्विंग फंड। कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट कितना मिलेगा, पचास thousand would be provided to each self help group who has adopted regular internal lending of saving. तो ज्यादा फोकस किस पे किया जा रहा है, इंटरनल लेंडिंग के ऊपर। अब एक और शब्द है ma'am, Him Ira self help group. अब हिम इरा पता क्या करेगा, अपने लेवल पर जो अपना प्रोड्यूस बनाएगा ना उसको बेचेगा भी। तो क्या होगा इनके अपने हिसाब से, एक दुकान खुल गई, to provide sustainable livelihood opportunity to self help group members and market linkage to the product produced by self help group. तो उस प्रोडक्ट को कहां तक ले जाएगा वो, मार्केट तक। तो इसको क्या बोल दिया, इराश Him Ira shop managed and operated by the self help group. तो हिम हीरा क्या है एक हिसाब से सेल्फ हेल्प लोगों की क्या है, एक शॉप होगी जिसमें वो अपने प्रोड्यूस को आगे लेकर जाएंगे।
तो ओपन हंड्रेड सौ Himira shop in the state, इतनी कुछ बनती है। हिम इरा वीकली मार्केट भी है। उसके बाद है मुख्यमंत्री ऑनलाइन वन बीघा स्कीम। अगर कोई औरत है, एक तो काम क्या कर रखा है उसने, मनरेगा में अपना सर्टिफिकेट बना रखा है, एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट, पहला काम। दूसरा क्या है, साथ साथ तो किसी सेल्फ हेल्प ग्रुप का मेंबर भी है। अब इस स्कीम का मकसद पता क्या है, इसके साथ जोड़ना, self help group rural livelihood mission के साथ जोड़ना। क्लियर है बात? क्योंकि मनरेगा किसके लिए क्या करती है अभी, जॉब देती है, काम करने को देती है, और उधर क्या जो लाइवलीहुड मिशन है वो क्या करता है, एक जॉब का एनवायरनमेंट बना देता है। तो इस तरह से दोनों को कनेक्ट करना है। तो इससे ये मोटिवेट करना है विमेन को कि आप दोनों काम करो, एक क्या कर लो, सेल्फ हेल्प ग्रुप का पार्ट बनो और साथ में किसका पार्ट बनोगे आप, मनरेगा का। और तीसरी चीज को आपको एक एडिशनल मिल जाएगी, तो आपको क्या मिलेगी, मुख्यमंत्री वन बीघा स्कीम। और जो जिसको मुख्यमंत्री वन बीघा स्कीम मिलेगी उसको कितने मिलेंगे, एक लाख रुपए। और एक लाख रुपए से क्या करेंगे वो, अपना एक होता ना किचन गार्डन टाइप, उसको डेवलप कर लेंगे, जिसमें सब्जियां वगैरह कुछ भी जो उगाना है वो उगा सकता है। तो इसका मतलब क्या होगा, एक वुमेन के तीन काम बन गया, ठीक है जी, पूरा रोजगार मिल गया। कुछ दिन करेगी काम किस पे, मनरेगा में, थोड़े दिन किस पे करेगी, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन में, और कुछ दिन किस में करेगी, अपने किचन गार्डन में। और एक बीघा उसके पास जमीन होनी चाहिए, और लोन कितना मिलेगा साथ में, एक लाख रुपए if she hold MNREGA job card और साथ में एन आर एल एम। तो एक से क्या बन गई एक हिसाब से, ये ट्रिनिटी बन गई ना, ट्रिनिटी, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना, कौशल्य योजना। अब कौशल क्या होता है, स्किल। अब यूथ को बनाना है स्किलफुल, ठीक है जी। और एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम है to provide skill to rural youth. क्या मिलेगा, seventy percent of the trained candidate get placement. जो जो इस स्कीम के अंदर स्किल लेंगे सत्तर परसेंट लोगों को क्या मिलेगी, placement. Training and hostel facility मिलेगी अलग से। ड्यूरेशन कितनी रहेगी, थ्री टू ट्वेल्व मंथ। अब बाद में candidate post placement tracking record भी रखा जाएगा इनका कि बंदा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कहीं भाग जाएगा, मुश्किल हो जाता ना। अगला है watershed development programme. Watershed तो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है इंडिया में, जहाँ पे क्या है, wetland, degraded land, drought prone area, इन सब के लिए ecologically balance by harnessing, conserving and developing natural resources.
तो इसमें ये रखना है याद कितना परसेंट फंड है इसका, नाइन्टी एंड टेन की रेशो में, नब्बे परसेंट देता है सेंटर और टेन परसेंट देता है स्टेट। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण वाली, तो जो भी लोग हैं जो भी कच्चे हाउस में रहते हैं ना, प्रोवाइड है पक्का हाउस दो हज़ार बाईस तक। और रेशो इसमें कितनी है, नाइन्टी टेन की। और क्वेश्चन क्या आता है कि कितने पैसे मिलते हैं, वन पॉइंट फाइव जीरो, एक लाख पचास हजार का स्कीम मिलेगी घर बनाने के लिए। ये तो सुनी होगी आपने, इसके नाम पहले कुछ और थे ना, इसके पहले इसको गांधी कुटिया बोलते थे, अब इसका नाम रख दिया प्रधानमंत्री आवास ग्रामीण योजना, मुख्यमंत्री आवास योजना। और ये किसके लिए याद रखना, यह किसके लिए, बी पी एल, संसद आदर्श ग्राम योजना। इसका मतलब क्या है, संसद आदर्श ग्राम योजना पता क्या होता है ना, एक एम पी, कितने एम पी हिमाचल से, सात, सात एम पी हो ना, राज्यसभा के ना एम पी क्या ना क्यों वो कर रहा है, सात एम पी को कितने गांव करना है, एक एम पी जैसे तीन गांव करेगा, फिर आगे कुछ टाइम के बाद कितने करेगा, पांच गांव करेगा। अडॉप्ट करना है, गांव अडॉप्ट करेगा तो गांव अडॉप्ट कर दिया। अब उन गांव के लिए क्या होगा, जो भी एक होती है ना एम्यूनिटीज होती है शहरों वाली, वो वहाँ की प्रोवाइड करनी है। तो इस टाइम तक सिर्फ एक ही एम पी हमारे जिन्होंने गांव अडॉप्ट कर लिया, वो कौन है, अनुराग। तो दारला सुजानपुर में, टीरा धर्मपुर मंडी में, और एक है तली, तली यह है बिलासपुर श्री नैना देवी के पास। तीन गाँव जी अभी तक। नेक्स्ट है जी श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूरबन मिशन। जैसे अर्बन होता है ना, अर्बन तो क्या होना चाहिए, अर्बन, मतलब ऐसा करना, देखो ना एक पी यू आर है, सुना आपने शब्द पूरा, provide urban amenities in rural area. किसका प्रोग्राम था? ए पी जे अब्दुल कलाम का था। इस पे तो ऐसे भी पूछा, यू पी एस सी क्वेश्चन पूछा है उसने पूरा, क्या बोलता है, provide urban like amenities in rural areas. जो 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 चीजें अर्बन एरिया में हो सकती है ना, वो वो चीजें कहाँ दी जा सकती है, रूरल एरिया में। और उसी की लाइन में समझ लो तो अब क्या देखो ना, जैसे क्या आया था, स्मार्ट वो बनाओ, सिटीज बनाओ, तो एक हिसाब से क्या हो गया, स्मार्ट विलेज। अब एक विलेज, एक एक विलेज तो कर नहीं सकते, तो क्या करना पड़ेगा मैं, क्लस्टर ऑफ विलेजेस, कुछ विलेजेस को इकट्ठा करके उनमें वो फैसिलिटी प्रोवाइड करनी है जो कहाँ पे है, अर्बन एरिया में, ठीक है ना। तो इक्कीस फरवरी दो हज़ार सोलह को ये लॉन्च हुआ था, डेवलपमेंट ऑफ क्लस्टर विलेज। अब देखो प्री में पता कैसा क्वेश्चन बनता है कि रूरबन किसके लिए है, तो विलेज के लिए, not for single village होगा। Development of the cluster of villages that reserve and nurture the essence of rural community life, और ये बन जाए क्या, रूरबन विलेज। तो in Himachal Pradesh six rurban not village clusters, छह क्लस्टर आइडेंटिफाई कर चुके हैं। Under this mission every rurban is to be developed with the total project cost कितनी होगी, फिफ्टी करोड़।
Where seventy percent of fund shall be provided through convergence with other scheme of the government. देखो जो अदर स्कीम है ना उनके साथ कन्वर्ट कर दिया जाए। पैसा कहाँ से निकाला जाएगा? उन्होंने से कितना परसेंट? Seventy percent. और जो तीस परसेंट है ना वो कौन देगी? Central government as a critical gap funding. Critical gap funding का मतलब क्या हो गया? देखो जो सत्तर परसेंट कौन दे रहा है, सौ परसेंट पूरा करने के लिए कितना बचा? तीस परसेंट। गैप पड़ गया ना ये, इसको कौन पूरा करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट। इसको क्या बोला है? Critical gap funding. अगर और भी थोड़ा सा कम पड़ जाता है उसको कौन पूरा करेगा? सेंटर। ठीक है जी, एक तो उससे क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट है जी, government provide amount of fifteen crore per cluster as C G F. कितना दे सकती है? तो अब सिक्स क्लस्टर्स है। क्लस्टर में क्या है? सबसे पहले तो रखो याद क्या, डिस्ट्रिक्ट। डिस्ट्रिक्ट से ज्यादा क्या पूछेंगे जो असल में क्लस्टर है? सांगला वाला, किन्नर कहाँ पे है? सोलन, औट, कुल्लू, मुरंग, किन्नौर, सिउता, चंबा और घनाटी। मातृशक्ति बीमा योजना। अब मातृशक्ति में पता क्या यहाँ पे ये बताया गया कि जो वुमेन है ना, वुमेन, याद रखना है मातृशक्ति लिखा हुआ है, बट एज कितनी है? टेन टू सेवेंटी फाइव। क्योंकि बड़ा कंफ्यूजन क्वेश्चन पूछा है प्रीलिम्स में, तो मातृ में लगता है कि ये तो कुछ ज्यादा एज का होना चाहिए, पर किसके लिए? ये सभी के लिए है। कितने साल से? सत्तर से लेकर पचहत्तर तक। और ये असल में है क्या? ये इंश्योरेंस स्कीम है, ये इंश्योरेंस ऑफ वुमेन। और किस लेवल पे इंश्योरेंस है? एनी काइंड ऑफ एक्सीडेंट, किसी भी तरह का एक्सीडेंट। और सबसे बड़ी बात इसके अंदर ये है, अगर उसका उसकी उसकी तो एक्सीडेंट में डेथ हुई ना, अगर उसकी उसके हस्बैंड की हो जाए ना तो भी उसको उतना ही बेनिफिट मिलेगा। कितने का? दो लाख। लग रहा है पता? देखो क्या है स्कीम की खास बात, एक तो है वुमेन के लिए, women age ten to seventy five, और है ये इंश्योरेंस स्कीम है, और ये एक ऐसी इंश्योरेंस स्कीम है, इंश्योरेंस हुई है किसकी? वुमेन की। अगर डेथ पति की भी हो जाए ना तो भी बेनिफिट मिलेगा। तो अपने आप ही क्या हो गया, वुमेन के साथ किसको इंश्योरेंस मिल गया अलग से? हस्बैंड को, ठीक है ना। और देखो जी डेथ में कितने मिलेगी? दो लाख खुद की डेथ में, और डेथ ऑफ हस्बैंड कितने मिलेंगे? दो लाख। और अगर परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाए, दोनों पांव कट गए, तो कितने मिलेंगे? दो लाख। अगर एक या एक कुछ भी, एक एक आंख, एक कान, एक पांव, तो भी कितने तो भी कितने मिलेंगे? तो loss of one limb and both limb, फिर है ट्वेंटी, फिर फिर भी दो लाख ही है। आ, दो और वन में है कितना? वन लाख। तो ये स्कीम है। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण, स्वच्छ भारत मिशन क्या है, शहर के लिए भी है, ग्रामीण के लिए भी है, दो हज़ार चौदह से लॉन्च हुआ था। और क्या बनाना है, ओपन डेफिकेशन फ्री। हिमाचल कब डिक्लेयर हो गया? दो हज़ार सोलह में। क्योंकि पता ना आपको कौन सी स्टेट बना थी हिमाचल, दूसरी या तीसरी? सेकंड स्टेट आफ्टर केरला, सिक्किम, सिक्किम के बाद। अब क्या क्या करना है इसने, open defecation free, sustainability, D F S plus activities, aspiring, rising and model. Himachal इसमें बड़ा काम करता है, हमेशा लग रहा था हिमाचल कि हम बाकियों के लिए क्या बने, मॉडल स्टेट बने। और साथ में क्या टारगेट रखा हुआ है, no one left behind, solid liquid waste management, grey water में, ग्रे वाटर क्या समझते हो आप, जो यूज होता है ना, जैसे मान लो टॉयलेट से पानी, सिंक से, जो भी पानी हम यूज करते हैं, कार वॉश करने से, घर वॉश करने से, और plastic waste and faecal sludge management, ये सारा इसके अंदर आ जाएगा। और कम्युनिटी सैनिटरी कॉम्प्लेक्स, ये देखो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का ये बहुत बड़ा पार्ट है। इसका मतलब समझते हो आपको, कम्युनिटी सैनिटरी कॉम्प्लेक्स क्या होता है, ये पता कैसा है ना, देखो अभी तक क्या होता था ना, जो टॉयलेट है ना, टॉयलेट उसको उसको कोई अच्छी अच्छी जगह समझते नहीं है। अब ये क्या बोल रहे, ये स्कीम पता क्या बोलते हैं ना, ये जो नया टर्म है इसमें ये बोला गया है कि एक तो टॉयलेट आप बनाओ ओपन स्पेस में, अच्छी स्पेस में, ठीक है ना, और इसके जो सराउंडिंग वाला एरिया है वो भी साफ सुथरा होना चाहिए। और उसके बाद क्या होगा, इसका जो छत है, छत नॉर्मली फ्लैट हो सकता है, पर ज़्यादातर क्या होना चाहिए, इस तरह से होना चाहिए प्रॉपर, और बाहर सीढ़ियाँ होनी चाहिए, और प्रॉपर एरिया होना चाहिए, स्पेस होना चाहिए, स्पेशियस होना चाहिए। मतलब कहने वाला है कि जैसे एक लिविंग एरिया होता है ना इंसान के लिए, तो वैसे कौन सा एरिया होना चाहिए जो कम्युनिटी सैनिटरी कॉम्प्लेक्स होगा। समझ गया ना बात। तो इस तरह का ये एक वो है, एक प्रोजेक्ट है। तो इससे सबसे बड़ी बात क्या हो जाएगी, जो इसमें काम करने वाले लोग भी है ना, उनके प्रति भी क्या हो जाएगा, लोगों की उतना एक लगेगा ठीक जॉब कर रहे हैं लोग। देखो ना, अगर आप पढ़ोगे तो आज बल्कि मैं क्लास में पढ़ा रहा, हिंदू न्यूज़ पढ़ा रहा था ना, उसमें आपने सुना वो मैनुअल स्कैवेंजिंग ना, मैनुअल स्कैवेंजिंग, जैसे पहले ड्राई लेटरिन होती थी, तो ड्राई लेटरिन में क्या होता था कि प्लेन एरिया में तो किसी में भी एक कॉमन सा गड्ढा होता था और उस पर ही सारा जो एक्सक्रीटा होता था उसको, फिर उसको उठाने वाले कुछ लोग, जैसे आजकल कूड़ा उठाने वाले सुबह सुबह आते हैं, तो उसमें कौन आता है सुबह सुबह, अभी भी है कुछ कुछ ऐसी चीज़ है ना। तो वहाँ पे इतनी बड़ी बात है कि उनका उनका जो आ, काम करने का जो तरीका है, सोसाइटी में उनकी जो स्पेस है, वो बिल्कुल ही डिफरेंट हो गई। और जैसे बाकी लोग लेबर काम करते हैं, उनके लिए कुछ लॉज है, वर्किंग आवर डिसाइडेड है, बट आज की डेट से क्या क्या हो रहा है कि वो लोग कहाँ सफाई कर रहे हैं, गटर में सफाई कर रहे हैं, वहाँ पे गैस बन जाती है जब आप सफाई करते हैं, तो उनकी उससे क्या हो जाती है, उनकी डेथ हो जाती है। तो सीधा सीधा आर्टिकल कौन सा वायलेशन हो रहा है, article twenty one A, right की क्या है, डिग्निफाइड लाइफ तो है ही नहीं उनके पास, है ना। तो इसलिए क्या है कि वो वो ये जो कम्युनिटी सैनिटरी सेंटर है ना, इससे क्या हो जाए कि जो लोग इसमें काम करने वाले हैं उनकी भी क्या हो जाएगी, एक डिग्निटी बढ़ेगी इस चीज से, ठीक है ना। तो ये ऐसा कुछ चाहते हैं, तो अब आप कर सकते हो, जब आप आंसर लिखोगे ना तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के अंदर क्या बनेगा, कम्युनिटी सैनिटरी कॉम्प्लेक्स। और उसके बाद है जी मेंस्ट्रुअल हाइजीन का ध्यान दिखा जाएगा। उसके बाद है जी गोबर धन प्रोजेक्ट, ये बड़ा ये भी बड़ी एम्बिशियस स्कीम है। गोबरधन में क्या होगा, जो भी आ, होता है ना गांव में गोबर वगैरह होता है, उसको इकट्ठा कर लो, उससे एक तो क्या होगा, स्वच्छ भारत मिशन को थ्रस्ट मिलेगा, और दूसरा क्या होगा, उसका जो कुछ भी उसके बना सकते हैं, जैसे खाद बना दी, कुछ और बना दिया ना, तो गोबर को किस तरह से यूज करना है, धन। उसके बाद है I E C capacity building. I E C का मतलब क्या है, इंफॉर्मेशन एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन। सबसे बड़ा सोर्स ये है, इन्फॉर्म करो, एजुकेट करो एंड कम्युनिकेट करो। किसके बारे में, गोवर्धन के बारे में, कम्युनिटी सैनिटरी के बारे में, स्वच्छ भारत मिशन के बारे में, है ना, ओपन डेफिकेशन के बारे में, ये सारा कुछ। नेक्स्ट है जी incentive for construction of individual household latrine for B P L and identified A P L. Identify हो गया जिनकी इनकम कम है, इनको कितना मिलेगा, बारह हजार। Solid and liquid waste management activities S L W M, हमेशा याद रखना एस एल डब्ल्यू एम। और विलेज लेवल पर village size and financial support, जहां पे पॉपुलेशन कितनी है पांच हजार तक, इंडिविजुअल को मिलेगा, एक आदमी को मिलेगा साठ रुपए, और अगर ग्रे वाटर मैनेजमेंट के लिए कितना मिलेगा, दो सौ अस्सी रुपए। अगर एक फैमिली में मान लो पचास लोग हैं, पचास तो नहीं पांच लोग हैं, तो कितना मिलेगा, तीन सौ रुपये। और उसी तरह से जहाँ की पॉपुलेशन ज्यादा है, पाँच हजार से ऊपर है, तो forty five percent per capita and six point six zero. तो इस तरह डाटा याद रखने की जरूरत नहीं है आपको, ये वाला याद रखना, बारह हजार रुपये इंडिविजुअल को। Thirty percent of the amount will be borne by the gram panchayat. तीस परसेंट कौन खर्च करेगी, ग्राम पंचायत, और पंद्रह percent for their finance commission grant. आपको पता ना पंद्रहवीं फाइनेंस कमीशन कहाँ की, सेंटर की। अगर आपको याद होगा ना, हमने पॉलिटी में पढ़ी थी एक चीज कि जो फाइनेंस कमीशन है, वैसे तो वो पैसा किसके बीच में बांटता है, सेंटर और स्टेट के बीच में, बट एक लेवल पे वो सीधा किसको देता है पैसा, डायरेक्ट स्टेट फाइनेंस कमीशन को। किसके लिए, to augment the financial resources of Panchayati Raj, उनके लिए प्रोवाइड करता ना। तो अब इस साल जो पैसा है ना, अगर आपने देखोगे हमारे जो सी एम साहब है वो बहुत अपने स्पीच में बोल चुके हैं बात, कहता कि हमारी सरकार ने सेंटर से क्या पैसा लाया है, फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन का। लग रहा था क्या बोला आपको, जो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन का जो पैसा है वो रिलीज होना स्टेट को। तो हिमाचल की एक ऐसी स्टेट रही है जिसने अपना फिफ्टी परसेंट के करीब करीब पैसा सेंटर से ले लिया है, और वो पैसा कहाँ पे यूज होना है, पंचायत लेवल पे। अब समझो यहाँ पे तो ये क्या हो रहा है कि तीस परसेंट तो पंचायत क्या करेगी, खर्च करेगी कहाँ में से, from their fifteen finance commission grant. और each village can utilize a minimum one lakh based on their requirement for both solid and waste grey water management. एक लाख रुपए इसके लिए खुद यूज करेंगे वो। नेक्स्ट है जी district level S L W M activities, और विलेज लेवल पे भी होगा। फाइनेंशियल सपोर्ट क्या होगा, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट के लिए मिलेगा कितना, सोलह लाख पर यूनिट, यूनिट बन रही है ना ये वेस्ट मैनेजमेंट के लिए। और फिकल स्लज मैनेजमेंट के लिए कितना मिलेगा, up to two thirty per capita. और गोवर्धन के लिए कितना मिलेगा, पचास लाख। अगर कोई प्लांट लगा रहा है ना गोवर्धन के लिए, पचास लाख। कम्युनिटी कम्युनिटी सेंटर कॉम्प्लेक्स के लिए कितना मिल रहा है, तीन lakh. Of this will be borne by the Gram Panchayat from finance commission grant. Next है जी achievement during twenty one twenty two. तो इसको छोड़ दो, कितना कौन पूछेगा, वैसे लास्ट नजर मार लो जब पेपर होगा। One seventy eight community complex Himachal में बन चुके हैं, been constructed. Forty five villages have been set up solid waste management activities. One twenty one villages have taken up the liquid waste management activities. Eighty one site for plastic waste management, ये भी है। एटी वन क्या है हमारे पास, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट के लिए है। और फोर्टी फोर्टीन गोवर्धन प्रोजेक्ट कहाँ पे, पांच साइट में। अब उसका पंचवटी, अब पंचवटी का मकसद पता है क्या, देखो पंचवटी क्या बोलती है, एक तो क्या बना दो गार्डन्स, ठीक है ना, और इन गार्डन में को देखो जैसे मनरेगा वाले होते हैं ना उनके पास उन, उनसे भी काम लिया जा सकता है। तो एम्प्लॉयमेंट किसको मिल रही है, मनरेगा को। और ये गार्डन किसके लिए यूज हो गए, जो एल्डरली पॉपुलेशन है। रिक्रिएशन ऑफ, देखो ना सिलेबस में जैसे आपके लिखा है है amusement and recreation in Himachal Pradesh, है ना सिलेबस में, अम्यूजमेंट एंड रिक्रिएशन। तो अम्यूजमेंट और रिक्रिएशन हमेशा जवान लोगों को तो नहीं होता। तो अब आप एक एक्स्ट्रा पॉइंट ये भी सोच सकते हो, हिमाचल प्रदेश इतनी अच्छी सरकार है, जो ओल्ड लोग है ना उनकी रिक्रिएशन एंड अम्यूजमेंट एक्टिविटी की भी बात करती है, और जिसके लिए क्या बना दी, पंचवटी। तो पंचवटी में बेचारे एज लोग बैठे गए, अपनी जवानी की बातें करते रह गए और मजे करेंगे। आपको पता ना जापान जैसे कंट्री है, जैसे हमारी कंट्री में होता ना, अब सबसे ओल्ड एज लोग कहाँ पे है, जापान में, क्योंकि वहाँ की पॉपुलेशन। और अब देखो पैंतालीस के बाद क्या होना है, दो हज़ार पैंतालीस के बाद इंडिया की जो साठ परसेंट पॉपुलेशन अभी क्या है, जवान है। और ये आप खुद सोचो आने वाले तीस साल के बाद ये साठ परसेंट किधर जाएगी, एज्ड, ठीक है ना, आप सब लोग हो गए वहां पे।
तो कौन सी कैटेगरी में आ जाएगा सारे लोग? एज्ड लोग। अब उस टाइम सरकार के पास क्या होगा, एक हिसाब से क्या होगा, वो लोग हो गए जिनको पालना पड़ेगा। अब उनको क्या चाहिए फिर, अब उनको तो चाहिए ना पार्क वगैरह, तो उस टाइम ज्यादा जरूरत पड़ेगी। तो जापान में जैसे होता है ना, वहाँ पे अगर दो पार्क वहाँ छोटे बच्चों के लिए बनाया जा रहा है, दो किसके लिए बनाना होता है? ओल्ड लोगों के लिए। मेरे जी, तो इसके लिए मिनिमम वन बीघा भी जॉब, और जॉब किसको मिल गई? मनरेगा को। देखो ना एक बात और है, क्वेश्चन ना आपके सिलेबस में मनरेगा, मनरेगा को लेकर प्रॉपर उन्होंने बताया कि इसके क्या अभी तक अचीवमेंट्स हैं और क्या कर रही है। अब आपको क्या लगता है, अगर आपसे ये पूछ लिया कि मनरेगा को और कैसे स्ट्रेंथन किया जा सकता है, अरे वो क्या प्रॉब्लम है, मनरेगा को कैसे और बढ़िया किया जा रहा है खासकर स्टेट हिमाचल में। देखो दो पॉइंट तो आपको यही मिल गया, कौन सा हो गया, एक हो गई वन बीघा मुख्यमंत्री वन बीघा स्कीम, तो उसको क्या कर दिया, उसको सिंक कर दिया किसके साथ, मनरेगा के साथ, तो उसके साथ क्या कहते हैं, हाँ है ना, और इसके साथ। और तीसरा क्या बोल दिया, ये पंचवटिका योजना, पंचवटिका के लिए क्या कहते हैं, उनको क्या कर दिया, काम दे दिया। तो दो सौ सत्तर साइट्स पर identified for development of the Panchvati. उसके बाद है जी रूरल मॉडल स्कूल। अब जो ऑलरेडी सरकारी स्कूल है ना, उनको बोले उनका थोड़ा लेवल और बढ़ाओ, और जैसे सरकार होता है ना प्राइवेट स्कूल, आदर्श विद्यालय बनाना उनको मॉडल स्कूल को, तो कितने कितने कन्वर्ट कर चुके हैं अब तक, one sixty six government primary school has been identified. अब है जी पंचायत राज, क्वेश्चन आपने पक्का याद रखना। हमारे पास क्या है, तो इक्यासी पंचायत समिति ब्लॉक लेवल पे, और टोटल पंचायत कितनी है, तीन हजार छह सौ पंद्रह। क्वेश्चन आएगा इस बारे में बता रहा हूँ आपको, ऐसे क्वेश्चन पूछते हो क्योंकि अभी इलेक्शन हुआ था ना पीछे, और नई नई बनी है ये, कुछ कुछ नई बनी है ना, और कई बार पूछते हैं कि कितनी नई बनी थी। देखो इसमें शायद एक जगह लिखा हुआ है, हाँ चार सौ बारह न्यूली क्रिएटेड मिल गई। तो टोटल अभी कितनी है, तीन हजार छह सौ पंद्रह पंचायत है हिमाचल में, जिनमें से नई जो बनी है वो कितनी है, चार सौ बारह। अब देखो जी इसमें पैसा किससे आ रहा है, फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन रिकमेंडेशन, खास बात यह है जी, और तीन सौ सतारह crore has been approved by the central government, इतने पैसे आ चुके हैं जी। Under Rashtriya Gram Swaraj Abhiyan, Ministry of Panchayat Raj, Government of India has approved one sixty four point four three for the state for the following activities. तो और पैसे कितने भेजे, one point sixty four one one sixty four point four three. Capacity building and training, जो ऑलरेडी चुने हुए हैं ना उनको कैपेबल बना, उनको ट्रेनिंग दे दो। और four district panchayat resource centre बना दिए, four district panchayat resource centre Kangra, Mandi, Hamirpur and Solan. और उसके बाद co location of the common service centre, common service centre हम आगे बढ़ेंगे, अभी अभी पड़ेगा ना हिंदुस्तान पड़ेगा। कॉमन सर्विस सेंटर होता है ना, जैसे यहाँ लोक मित्र के अंदर है, सुना ना आपने। कॉमन कॉमन सर्विस सेंटर में क्या होता है कि बहुत सारी सर्विसेज आपको सरकार जिसके द्वारा देगी इन सेंटर के द्वारा। जैसे आपने बिजली का पानी, बिजली का बिल जमा करवाना है, अपना फॉर्म निकलवाना है, तो उसको क्या बोलेगा हम, Community common service centre. और government is providing grant in aid to Panchayati Raj institution, ये भी दे रही है। और चार सौ बारह नई पंचायत है और इन पंचायत के लिए बीस पॉइंट चार नौ करोड़ दिया गया है अपने नए भवन बनाने के लिए एक सौ तिरासी पंचायत को। और सताईस हजार newly elected Panchayati Raj official, इनको क्या दी गई है, ट्रेनिंग। और access to the accounts of the panchayat is available through the e Gram Swaraj application. Next है जी चैप्टर अगला, हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट। तो अर्बन जो देखो जो शहरों में जो बनाता है ना, क्या बोलते हैं, देखो सबसे पहले पता क्या करो अपना टाउन एंड कंट्री प्लानिंग। आपने देखा है जैसे मान लो ऐसा नहीं कि टाउन एंड कंट्री प्लानिंग का लॉ सब जगह लगेगा, जैसे शिमला है, सोलन है। अब आपने नॉर्मली सुनते हैं ना, जैसे कि आपने मान लो शिमला में घर बनाना है तो क्या बोलते हैं कि उसको पास करवाना पड़ता है, है ना, उसका नक्शा पास करवाना पड़ता है, जो जो भी उसके कुछ फॉर्मेलिटीज होती है। तो किसके द्वारा होती है वो, Town and country planning act के अंदर। इसके तो हिमाचल का town and country planning act कब का है, नाइनटीन सेवेंटी सेवन का। और हर साल क्या करता है, जैसे पहले शिमला में था, धर्मशाला, मंडी, बड़े बड़े शहर हो गए ना, अब धीरे धीरे कहाँ पे ये इंप्लीमेंट होता जा रहा है, और शहरों में, जो छोटे छोटे शहर है ना, फिर वहाँ इंप्लीमेंट हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या होगा, जैसे जैसे ये कंट्री, अब देखो जैसे आपने गाँव में घर बनाना है, आपने गाँव में आप इससे पूछ नहीं है आप कैसे बनाना है, आप अपनी मर्जी से जैसे बनाना है, है ना, चाहे आप जितना मर्जी बड़ा बना दो, जितने मर्जी एरिया बना दो। और अगर आपने सिटी बनाना है तो क्या करना पड़ेगा आपको, प्रॉपर हर चीज की क्या लेनी पड़ेगी, क्लियरेंस लेनी पड़ेगी। तो जैसे जैसे टाउन एंड कंट्री प्लानिंग का काम बढ़ेगा वैसे वैसे क्या होगा, हम किस तरफ जा रहे हैं, अर्बनाइजेशन की तरफ, है ना। तो has been enforced fifty planning area, fifty five क्या इसके पास प्लानिंग एरिया, छोटे छोटे एरिया जहाँ पे प्लान कर रहा है, और थर्टी फाइव क्या इसके पास स्पेशल एरियाज। परसेंटेज में छोड़ो, इतना जरूरी नहीं। अब कर देखो करता क्या है, to ensure functional, economical, sustainable and aesthetical living environment. ऐसा ना हो कि घर बन जाए शहरों में, एक के दरवाजे के ऊपर दूसरे दरवाजा खड़ा हो जाए, है ना, बाद में घर से बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिले, एक का पानी दूसरे के किचन में आ रहा है। तो ये क्या बोल रहा है कि ऐसा काम, ऐसा घर बनाना है फंक्शनल, कि आगे तक वहां लोग रह पाए। आपने देखा ना जो छोटे छोटे शहर होते हैं ना, जो बिल्कुल टाउन होता है, एकदम से ग्रो करते हैं ना, तो सब लोग वहां घर बनाने लग जाते हैं। फिर बाद में पता चलता है कि किसी को धूप नहीं आ रही है, किसी को कुछ नहीं आ रहा है, है ना। कहीं तो ऐसी हालत हो जाती है, अगर कोई बीमार हो जाए, अगर उसको उसको ले जाना पड़े ना बाहर स्ट्रेचर पे, तो वो जाता ही नहीं है। तो अगर ऐसी हालत हो गई तो क्या हो गई वो वो तो क्या हो गई, फंक्शनल है ही नहीं हो, सारे काम कर नहीं रही है कॉलोनी फिर पूरा। इकोनॉमिकल भी होनी चाहिए, सस्टेनेबल एंड एस्थेटिकल। एस्थेटिकल क्या होता है, उसमें थोड़ा तो स्पेस हो, बाहर बालकनी हो, गार्डनिंग वगैरह हो, है ना, तो वो क्या होना चाहिए, एस्थेटिकल। तो ये कौन इंश्योर करता है, Town and country planning. ठीक है जी, बात शहरों की बात हो रही है। अच्छा, उसके बाद क्या होता है कि बिल्डर क्या करते हैं, प्लॉट लेते हैं, फिर बोलते हैं कि हम आपको प्लॉट देंगे, आप उसे बनाओ, और क्या करेंगे वो फ्लैट बना के दे देंगे, बट उसके लिए क्या करेंगे वो पैसे लेगा आपसे। अब वो क्या करते हैं कि आपको बोलते हैं कि हम आपको पचास लाख का फ्लैट दे रहे हैं, आपसे आपसे ले लिए पच्चीस लाख, ठीक है जी बात, पच्चीस लाख बोलेंगे जब हम आपको आपको घर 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 देंगे, आपकी पोजीशन देंगे, तो आपको घर की पोजीशन मिली पाँच साल के बाद, तो पच्चीस लाख पे आपका लॉस हुआ ना, क्या लॉस हुआ आपका, इंटरेस्ट गया, ऊपर से नींद नहीं आ रही है कि पता नहीं पैसा आएगा वापस नहीं आएगा, पता चला कि बिल्डर भाग गया। ऐसा बहुत हुआ ना इंडिया में, बहुत सारे बिल्डर्स आ गए, बहुत सारे, अभी आजकल ही भागते हैं। तो सरकार ने काम किया, इनको ये बोल दिया कि अब वही वही काम करेगा जो अपने आप को प्रॉपर रजिस्टर करवाएगा, और जिस आदमी से लोन लिया है ना, जिस आदमी से ये लोन, ये एक्चुअल में क्या है, पच्चीस लाख रुपए जो ले रहे हैं ना, वो वो असल में लोन ले रहे हो। देखो सेल एंड परचेज क्या होता है, आप पैसे लो और मुझे सामान दे दो, बट इसमें क्या कर रहे हो, आपसे पांच साल पहले ले रहे हो तो लोन के हिसाब से। तो अब वो बोलता है कि रेरा बोलती है अगर आपके पैसे टाइम से वापस नहीं मिलते ना तो आपको क्या पे मिलेगा, इंटरेस्ट, क्योंकि वो क्या हो गया एक हिसाब से लोन आ गया। तो मैं बोल रहा हूँ कि देखो शहरों में क्या प्रॉब्लम है, पहले तो मैंने बताया ना, अगर ये कंट्री प्लानिंग लॉ नहीं लगेगा तो लोग और कैसे घर बना देंगे। दूसरा कौन आएंगे, बिल्डर्स आएंगे, बिल्डर क्या करेंगे, करप्शन घपला कर देंगे। तो उनसे बचने के लिए क्या लाया गया, RERA, real estate regulatory authority. तो जितने भी प्राइवेट बिल्डर्स हैं उनको कौन रेगुलेट करेगा, RERA. This authority is dealing all the cases registered in the real estate project. जितने भी केस पेंडिंग पड़े हुए हैं, रियल एस्टेट एजेंट्स हो गया, कंपनी कंप्लेंट, ऑनलाइन मोड, जिसका पैसा नहीं मिला वो ऑनलाइन कंप्लेंट करेगा तो उसको वगैरह। दूसरी चीज, अब तीसरी चीज है जो घर बनते हैं ना, अब हो सके पता चले कि किसी आदमी को समझ नहीं आ रहा है, पूरी जिंदगी कमाई, पैसा कमाया, फिर सोचता है चलो घर बना देता हूँ। अब उसको पता ही नहीं होता सीमेंट कितना होता है, लेबर कितनी होती है, होता है ना कोई, तो उसको उसको समझ समझ नहीं आता कि कैसा सरिया लगाना है, क्या होता है, क्या रेट होता है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि घर बनाने के लिए कि कंपोनेंट चाहिए, पचास आइटम चाहिए ना। अब ये बोलते हैं कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कॉस्ट इंडेक्स, कितनी बढ़िया काम की देखो सरकार। सरकार बोलते हैं हम एक इंडेक्स निकालेंगे, जैसे हम इन्फ्लेशन की बात नहीं कर रहे थे, हम एक बेस ईयर होगा। अगर बेस ईयर कितना है, ग्यारह बारह, ग्यारह बारह में सीमेंट की एक बैग था पांच सौ रुपए का। किसकी लिस्ट है ये, सरकार की।
और अब हमने बनाना है घर आज, तो आज कितने का है, सात सौ का। तो कंपेयर करूंगा ना उसके साथ, तो उससे क्या पता लगेगा मुझे कि इसमें इन्फ्लेशन कितना बड़ा है। और जो नेक्स्ट पिछले साल वाला है उससे मुझे क्या लगेगा पता कि रेट में ये चल रहा है। तो एक हिसाब से क्या हो जाएगा, इजी हो जाएगा। अब लगे ना पता, building construction and cost index, National Building Organisation has entrusted the Department of Economic and Statistics, किसको काम दिया ये, इकोनॉमिक एंड स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट को, to collect and compile the building construction cost index. Department has been preparing and releasing the state level B C C I with the base year eleven twelve. These indices are collected and compiled on a quarterly basis. Quarterly basis ये compiled हो जाएंगे, तो उससे कोई घपलाबाजी और कम हो जाएगी, ठीक है जी। तो पहले क्या आ गया, कंट्री एंड प्लानिंग एक्ट, जो कानून है लॉ। दूसरा है रियल एस्टेट रेगुलेटरी एक्ट। तीसरा क्या है, बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन इंडेक्स। अब उसके बाद कुछ चीजें ये है, सरकार क्या बोलती है कि काम करता है हम खुद ही बनाए घर, जैसे कहीं कॉलोनी बनानी है, कहीं प्लॉट बनाना है, तो ये हो गया एक हिसाब से सरकारी कंपनी। अगर मान लो जैसे कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय उनके लिए कॉलोनी बनानी है, कहीं सरकार प्लॉट लेके फ्लैट बना के प्राइवेट लोगों को बेचती है, तो जो काम कर रही है यहाँ पे वो है क्या, हिमुडा। सुना ना आपने हिमुडा नाम? हाँ, तो ये देखो जी, ये क्या है, हिमुडा। तो अगर आपसे क्वेश्चन ये आ जाता है कि जो हमारी अर्बन डेवलपमेंट है उसके लिए कौन कौन सी चीजें हैं, तो इनको लिख सकते हो ना आप। कंट्री प्लानिंग वाला लिख लिया, रेरा हमें सेफ्टी सिक्योरिटी देता है, और हिमुडा में कौन डायरेक्ट काम कर रहा है, सरकार। बड़ा ये तो बिल्कुल हो गया ना, जिसको बोलते हैं पूरा सेफ। और हिमुडा देखो क्या करता है, इस टाइम न्यू हाउसिंग कॉलोनी बना रहा है, कहाँ पे, धर्मशाला सोहाला, कहाँ पे, सिरमौर में। ये क्वेश्चन बनता है प्री में, Dharamshala and Sohala. Commercial complex कहाँ बना रहा है, शिमला में। Planning of new housing colony in Shimla near year airport, वहां भी बात कर रहा है, ये कौन कर रहा है, ठीक है जी बात। अब आ जाओ जी अर्बन डेवलपमेंट। तो हमारे पास कितनी लोकल टोटल नंबर ऑफ वो है अर्बन बॉडीज है सिक्सटी वन, और जिसमें पांच क्या है, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, जो कि अभी बनी है कितनी, तीन। शिमला सबसे पुरानी है, धर्मशाला फिर बनी थी, और जो तीन है ना ये बनी थी इस साल, सोलन, मंडी एंड पालमपुर। उसके बाद है maintenance of road in municipal area, three thousand two hundred twenty eighty eight kilometre road है यहाँ पे। Path state drain are being maintained by the sixty one urban local body, ये मेंटेन करते हैं उसको। और देखो जैसे हमने वहां पढ़ा था ना national urban livelihood rural livelihood में, सेम क्या यहाँ पे अर्बन।
Themes concept idea same है, किसके लिए? अर्बन एरिया के लिए। Self gainful self employment, skill wage employment opportunity, तो क्या बढ़ाएगा ये? Employment, social mobilization, capacity building and training, self employment, shelter for urban and urban state vendors, जो वेंडर्स होता है ना उनके लिए भी काम करता है। Innovative and special projects. For current financial government of India has released the first installment amount of five point two zero crore under this scheme progress during the twenty twenty one. तो अब कितने सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं? थ्री सेवेंटी टू। तो ये beneficiary were provided skill training, ये ऊपर ही बात हो गई है। और क्या मिलेगा उनको? Loan assistance on subsidise rate. और एक है P M S V A Nidhi scheme, जिसको लोन मिलता है ना, P M S V A Nidhi scheme. Next है जी सेंट्रल फाइनेंस कमीशन ग्रांट। अब जो सेंट्रल फाइनेंस कमीशन ग्रांट देता है ना, जैसे मान लो से सौ रुपये आए सेंटर से, सौ रुपये में से चालीस रुपये हमने खर्चने कहाँ पे? रिलीज अनकंडीशनली, लोकल बॉडी उनको जहां मर्जी खर्च करे, बट साठ परसेंट कहाँ खर्च करना है? कंडीशन के साथ, कि या आपने रोड बनाने तो रोड बनाना है, समझ गए ना बात। जितना भी फंड आएगा ना सेंटर से, किसके अंदर? फाइनेंस कमीशन की तरफ से, फोर्टी परसेंट वो अनकंडीशनली अपनी खुद की मर्जी से किसी प्रोजेक्ट में खर्च कर सकते हैं, but sixty percent subject to fulfilment fulfilment of certain conditions. तो ये ग्रांट है जी। अब है Atal mission for rejuvenation of urban transformation. तो इसमें एक बार क्वेश्चन आया था अटल मिशन में, ए स्टैंड फॉर, है ना, ऐसे ही क्वेश्चन पूछ लिया था। तो जैसे जैसे वो है ना, क्या कहते हैं, स्मार्ट सिटी है, तो वैसे समझ लो एक इसके लिए। अब देखो स्मार्ट सिटी तो कोई भी हो सकती है, इसमें क्या बात की है? रेजुवनेशन, इसका मतलब क्या हो गया? जिसका होता है पुनरुत्थान। कोई चीज होती है ना बड़ी फेमस होती है, बट एक जरूरत पड़ती है कि इसके लिए कुछ और किया जाए ताकि वही वाला स्टेटस को फिर मिल जाए। शिमला सिटी थी पहले, है ना, बड़ी स्पेशियस थी, ये सब कुछ था, तो इसको क्या बोलेंगे? रेजुवनेशन ऑफ अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन। तो इसके लिए दो सिटी है, कौन सी वाली? शिमला एंड कुल्लू। और during twenty twenty one twenty two कितना मिला है? तीस करोड़। अब उसके बाद है स्मार्ट सिटी मिशन, ये आप जैसे पढ़ोगे डिटेल में, दो हज़ार जून पंद्रह में स्टार्ट हुई थी। दो पहली सिटी कौन सी थी? धर्मशाला। और सेकंड कौन सी आ गई? म्यूनिसिपैलिटी। और सौ करोड़ किससे मिलेगा? सरकार से। स्वच्छ भारत मिशन अर्बन, जैसे रूरल के लिए वैसे अर्बन के लिए, make city town open defecation free, provide healthy and livable environment to all, है ना, यही टॉयलेट इंफॉर्मेशन ये भी है। आई ये देखो ना, ये मेन से जरूरी आपके लिए, I E C information education and communication. Pradhan Mantri Awas Yojana for urban, जैसे वहां पे थी ना रूरल के लिए, वैसे अर्बन के लिए।
तो यहाँ पे क्या है, हाउसिंग फॉर ऑल अर्बन, कब कब लॉन्च की थी ये? दो हज़ार पंद्रह में, और टारगेट कब तक के लिए? दो हज़ार बाईस तक के लिए। और एम क्या है? To provide house for slum dwellers. In situ समझते हैं आप? इन सिटू एक होता है इन सिटू, एक होता है आउट सिटू। इन्वायरमेंट पढ़ते हैं ना हमको। आउट सिटू में क्या, जैसे मान लो जू है, जू क्या है? एक्स सिटू है ना, और नेशनल पार्क क्या है? इन सिटू। कि आप प्रोटेक्शन दो वहीं दो, बाहर आने की जरूरत नहीं है। और जो स्लम ड्वेलर्स है उनको भी ये नहीं है कि जैसे चंडीगढ़ में होता है ना कई बार कि यहाँ से उठा के उनको उधर ले जाओ, तो वो बोलते हैं कि जो स्लम है ना उसमें उनके लिए बढ़िया घर बना दो, तो उसको क्या बोलेगा हम? इन सिटू। और क्रेडिट लिंक क्या मिलेगी? सब्सिडी। उसके बाद है जी कंस्ट्रक्शन ऑफ पार्किंग। पार्किंग की हिमाचल में ऐसे प्रॉब्लम है, थ्री अर्बन लोकल बॉडीज को पहले आइडेंटिफाई कर दिया गया है, और फिफ्टी परसेंट इसमें कौन खर्च करेगी? Provided by government and fifty percent by urban local body, U L B, urban local body. और उसी तरह से क्या हो गया, डेवलपमेंट ऑफ पार्क, जैसे वहाँ पे थे ना गाँव में क्या थी पंचवटी, तो इसका क्या सिक्सटी फोर्टी का रेशियो है, सिक्सटी परसेंट कौन देगा? गवर्नमेंट, एंड फोर्टी परसेंट कौन देगा? Urban local body. Atal Shreshtha Shahar Yojana, अब हमारे सी एम साहब ने क्या बोला, काम करता है, दो तरह की है देखो, एक हो गई हिमाचल में, देखो जो तो कॉर्पोरेशन है तो बाहर ही अभी उनको उनको नहीं है, नगर पंचायत और क्या है म्यूनिसिपल काउंसिल्स, इनको अवार्ड दिया जाएगा फर्स्ट कितने को? तीन को। देखो जो तो है काउंसिल जो अच्छा काम कर रही है, जैसे अपनी सर्विसेज डिलीवरी में, क्लीनलीनेस में, है ना, इन इन एरियाज में जो अच्छा काम कर रही है काउंसिल को मिलेगा एक lakh first prize, seventy five second prize और फिफ्टी लाख थर्ड प्राइज। और जो नगर पंचायत है उनको कितना मिलेगा? Seventy five first prize, fifty and last कितना है twenty five. The best performing urban local body facilitated with uh, felicitated with the Atal Shreshtha Shahar Puraskar by the Honorable Chief Minister, कब? ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर। और इस दिन क्या होता है? Good governance day. अब ये रखना है अपने याद, इस बारी best performing municipal council Palampur, best performing Nagar Panchayat Rajgarh, best performing in sanitation cleanliness among municipal council Naina Devi, best performance in public service delivery among the municipal council Bilaspur, और best performance in sanitation cleanliness among the Nagar Panchayat Sarkaghat, और performance in public service delivery among the Nagar Panchayat कौन है? नदौन। ये आपने याद करनी है। मुख्यमंत्री शहरी आजीविका गारंटी योजना, जैसे मनरेगा ना, मनरेगा मनरेगा किसके लिए है? वो है इंडिया लेवल पे विलेज के लिए, मतलब होता है ना को मैनुअल वर्क प्रोवाइड करना, कितने सौ दिन की गारंटी, बट यहाँ पे कितने दिन की गारंटी दी जा रही है शहर में, तो शहरों की मनरेगा हो गई ये, पर किसके नाम से ये? मुख्यमंत्री स्टेट की। और इसमें कितने दिन का रोजगार मिलेगा? Twenty day granted wage employment to every household. अब एक खास बात किसके लिए, एक सौ बीस ये कौन है क्वेश्चन, मुख्यमंत्री के नाम से, कोविड में भी एक्टिव रहा ये, और एक सौ बीस दिन का रोजगार। और दूसरी क्या खास बात है इसके लिए, all adult member of household, सभी कोई जो अठारह साल से ऊपर है, अगर पांच लोग तो पांच के पांच को रोजगार मिलेगा। और तीसरी खास बात क्या है, local resident of the U L B residing within the jurisdiction of U L B either in their own house और the rent. जो भी उस एरिया में रह रहे हैं ना, चाहे वो अपने घर पे रह रहे हैं चाहे रेंट पे रह रहे हैं, उन सबको ये मिलेगा। और अपर एज कितनी रखी है, sixty five year. Urban development department has developed online portal किसके लिए, M M S A G Y. The beneficiary can register himself without visiting municipal municipality office. Online भी कर सकते। समझ गया ना बात? देखो क्या ये एक सौ बाईस का एक सौ बीस डे का रोजगार और सभी अडल्ट मेंबर हाउस के उनको सबको मिलेगा। और अपर लिमिट कितनी रखी है इसकी, सिक्सटी फाइव ईयर एज। और ऑनलाइन पोर्टल भी है। टाउन एंड प्लानिंग हमने कर दिया है। अब देखो टाउन एंड प्लानिंग के भी रिसेंट क्या क्या वो है, सिंप्लीफिकेशन ऑफ मैप होता है ना, जैसे मैप होता है, एन ओ सी होती है, जल शक्ति विभाग से पानी का कनेक्शन लेना है, ये सारा क्या कर लिया है, बड़ा ज्यादा सिंपल कर लिया। किसी तरह ऑनलाइन के द्वारा, और साथ में क्या कर दिया, सेल्फ डिक्लेरेशन। तो कहीं कहीं जगह क्या है, किसी की साइन करने की जरूरत नहीं, खुद ही हो जाएगा ये। उसके बाद है G S based development, G I S। मैंने बताया ना आपको जी I S क्या था, जियो इंफॉर्मेटिक सिस्टम। जैसे मैं कल बता रहा था ना आपको पिछली क्लास में कभी, अब जैसे मान लो शिमला के लिए को काम करना है तो सारी इंफॉर्मेशन कहाँ से मिलेगी, जी I S से। वहाँ पार्किंग कैसी है, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन कितना कहाँ जा रहा है ना, सबके लिए। तो दो स्टेट का प्लानिंग, दो का प्लानिंग ऐसा स्टार्ट हुआ किसके लिए, Shimla planning area and Kullu valley planning area under the किसके लिए, अमृत स्कीम। तो अमृत स्कीम में प्रॉपर क्या कर रहा है आजकल काम, G S based development plan. Land use map additional Bilaspur planning area के लिए दिया गया है, एडिशनल हमीरपुर प्लानिंग एरिया में हो गया। और क्या है, in order to meet the increasing parking requirement. अच्छा, जो लोग अपने घर बनाते हैं ना, घर बनाते हैं, आपको पता ना क्या होता है शहरों में, घर से आगे कुछ जगह छोड़नी पड़ती है। अभी बोलते हैं कि अगर आपने जो जगह छोड़ रखी है ना, उसका फिफ्टी परसेंट किसमें कन्वर्ट कर दो आप, पार्किंग में। जैसे मान लो बंदे ये उसने इसने एरिया छोड़ना था, तो इसका ये वाला एरिया तो उसको छोड़ना पड़ेगा, कुछ नहीं कंस्ट्रक्ट करेगा ना, बट ये फिफ्टी परसेंट किसमें बनाया गया है वो पार्किंग में। इससे क्या हो जाएगी, सिटी के अंदर जो पार्किंग की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। और एक और है यहाँ पे, यह है Himachal Pradesh energy conservation billing code.
और देखो जो नई नई बिल्डिंग बनती है ना कमर्शियल पर्पज के लिए, अब सरकार ये बोलती है उनको कि अगर आपने नई बिल्डिंग बनानी है ना, उसके लिए आपको कुछ ऐसे प्रोविजंस उठाने पड़ेंगे जिससे क्या होगा, उस बिल्डिंग के, हमने पढ़ा था ना एक फुटप्रिंट वाला, कार्बन फुटप्रिंट, मेरे बात, उस बिल्डिंग में से क्या हो जाएगा, ज्यादा एमिशन होगा। तो आप कुछ ऐसे काम करो इस बिल्डिंग के लिए कि यहाँ पे कार्बन फुटप्रिंटिंग क्या हो, कम हो। अब क्या एग्जाम्पल हो सकता है उसके लिए, जैसे मान लो वहां की एनर्जी कैसी होनी चाहिए, सोलर एनर्जी होनी चाहिए, है ना, और थोड़ा सा ग्रीन एरिया होना चाहिए। तो इस तरह से क्या है कि आज की डेट से जो भी बिल्डिंग्स बनती है ना वो कैसी है, green building and energy conservation concept. तो अब जितनी बिल्डिंग बन रही है ना तो उसमें क्या टारगेट रखा हुआ है, green building and energy conservation concept. देखो जी आपके सिलेबस पता क्या लिखा हुआ है मेंस में, urban development in Himachal Pradesh. समझेगा, अगर आप सिलेबस से देखो क्या बोलोगे, urban development in Himachal Pradesh. तो उस उस क्वेश्चन के ना दो पार्ट है, एक पार्ट है अर्बन डेवलपमेंट कैसे हुई थी और दूसरा पार्ट क्या है कि आज की डेट से क्या हो रहा है। तो ये जो ग्रीन बिल्डिंग वाला ना, ये भी इसका एग्जाम्पल है, अमृत इसका एग्जाम्पल है, स्वच्छ भारत मिशन इसका एग्जाम्पल है ना। ये सारी स्कीमें लिखोगे ना आप, ये प्लानिंग वाला, ये सारा कुछ। और जो आप इसका जो कन्वेंशनल पार्ट है वो क्या है, जैसे आप बोलोगे कि जो हमारे अर्बन हुई थी ना, सबसे पहले आप लिखोगे पहला point capital cities of Raja, for example Mandi उन्होंने बनाई। फिर नेक्स्ट स्टेज में क्या बने, हिमाचल में क्या है, बड़े सारे मंदिर है, कुछ टाउन किस लिए बने, रिलीजियस पर्पज से, जैसे नैना देवी हो गया, ज्वालामुखी हो गया, ये किसके पर्पज से बने हैं, रिलीजन, ये भी क्या है, टाउन डेवलपमेंट हुई। फिर यहाँ पे कौन आया, गोरखाज। गोरखाज ने क्या बनाया, कैंटोनमेंट्स बनाए, जैसे कसौली हो गया, सबाथू हो गया, ये सारे किसने बसाए हुए हैं, ब्रिटिशर्स। फिर कौन, गोरखाज। फिर कौन आया, ब्रिटिशर्स। तो फिर ब्रिटिशर्स ने बहुत सारे टाउन्स बनाए, है ना, जैसे शिमला हो गया, डलहौजी हो गया। फिर ब्रिटिशर्स के बाद क्या हुई, जो नई हमारी स्टेट बनती है। फिर आ गया कौन सा, बॉर्डर एरियाज, ट्रेड वाला, इंडस्ट्रियल टाउन जिसको बोलते हैं, बद्दी, नालागढ़, है ना। फिर कौन से टाउन आए, टूरिस्ट वाले टाउन, है ना। कुछ कुछ जैसे कुल्लू है, कुछ चीज ऐसी बनी है, किसके लिए बनी है, जैसे अभी धीरे धीरे से मान लो बरोट, बरोट एक जगह है मंडी में, वो डेवलप हो रही है टाउन, क्यों हो रही है वो, because of tourist. तो ये सारी की कैटेगरी किसकी आ गई, टाउन डेवलपमेंट की, since historical period of time. But आज की डेट से क्या हो रहा है, ये जो सारी चीजें अभी तक हमने पढ़ी है, ये भी किसके लिए आएगी, वहीं पे। तो आपके लिए क्या लिखा हुआ है सिलेबस पे, अर्बन डेवलपमेंट, और दूसरा आज की डेट से उसमें क्या हो रहा है, समझ गए ना बात। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आपको सिलेबस याद होना चाहिए, तो आपकी पढ़ने की थोड़ी क्षमता बढ़ जाती है। अब देखो, अब सेफ्टी कहाँ से मिली, रेरा से, और ये हो गया।
तो लास्ट चैप्टर है, देखो ये बड़ा ही छोटा चैप्टर है। हिमस्वान सुना है आपने? नेटवर्क है ना, देखो जैसे हम हम तो किसके, अगर हम हमारे आपस में हम कम्युनिकेट करते हैं तो किससे करता है? किसी ने जियो ले रखा है, किसी ने एयरटेल ले रखा है। सरकार के पास कौन सा है? बी एस एन एल तो वैसे है आम लोगों के लिए फ़ोन, बट जो सरकार का अपना जो डाटा ट्रांसफर होता है वो क्या है? हिमस्वान। और हिमस्वान फाइबर वाला वो है, वायर है इसमें। तो जैसे आपने देखो ना, जैसे हिमाचल में बड़े साल पहले सारी सड़कें खोदी जा रही थी, उसमें क्या डाल रहे थे बेसिकली, वो फाइबर बिछा रहे थे। अब तो जियो ने भी कर दिया है। अब ये फाइबर क्या होगा, इतनी स्ट्रॉन्ग टेक्नोलॉजी होगी ये कि इससे क्या होगा कि अगर वेदर खराब हो जाए तो भी कनेक्टिविटी नहीं जाएगी, बर्फ पड़ जाए, कुछ और हो जाए तो। इसलिए क्योंकि सरकार का बहुत सारा डाटा कहाँ पे है, वो ऑनलाइन। सबसे पहले इसमें क्या है, यह है स्टेट हेडक्वार्टर्स। स्टेट हेडक्वार्टर में क्या होगा, यहाँ से पूरा इनका सिस्टम चलेगा। अब देखो university, college, other government office सारे कनेक्ट हो जाएंगे। अब स्टेट के बाद आगे एक ऑफिस कहाँ होगा, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर। देखो स्टेट के जो अपने सब चले, अब चले गया डिस्ट्रिक्ट में, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट वाला है, तो डिस्ट्रिक्ट का क्या होगा, डिस्ट्रिक्ट के अपने देखो C S common services centre है ना, अदर ऑफिस ऑफ गवर्नमेंट। फिर यहां से कहां जाएगा, तहसील लेवल पे, तहसील का अपना नेटवर्क चलेगा। तो ये हिमस्वान है बेसिकली। तो कहने का मतलब क्या है, अब देखो जैसे ना मैं आपको बताऊं, डी सी ऑफिस है, पहले सेक्रेटरीट है, सेक्रेटरीट होता ना पहले, तो सेक्रेटरीट में एक पॉलिसी निकल गई। पॉलिसी ये निकल गई, सभी को जियो का कनेक्शन फ्री, मान लो वैसे बता रहा हूँ, जियो लाइफ टाइम के लिए फ्री मिलेगा आपको। तो कहाँ से निकला वो, सेक्रेटरीट से। अब वो जो डाटा किसके थ्रू जाएगा, हिमस्वान के द्वारा। कहाँ पहुंचेगा, डिस्ट्रिक्ट। डिस्ट्रिक्ट कहाँ डालेगा, तहसील में। और तहसील क्या डालेगी, कॉमन सर्विस सेंटर में। और कॉमन सर्विस सेंटर में कौन जाओगे आप, और अपना फॉर्म भर के अपना नंबर लेके चल जाओगे। तो ये कहाँ तक कनेक्ट कर दिया गया है। अब यहाँ तक भी पंचायत तक लाने की बात करिए, पर अभी तक क्या है, जो बी डी ओ ना, बी डी ओ वहां तक ये कनेक्ट हो चुका है। तो इस तरह से सारा जो डाटा है वो किस में होता है शेयर आपस में ऑफिशियल लेवल पर। ऐसा नहीं कि सेक्रेटरी सीधा आपको मैसेज आ जाएगा, ये सिर्फ किसके लिए है, जो ऑफिस है ना उनकी आपसी कनेक्टिविटी के लिए। इससे समय बच जाएगा, टाइम बच जाएगा, समझ गया ना बात। तो ये है क्या, Himswan, Himachal state wide area network, Himachal state wide area network. जो भी किसी भी लेवल पे क्या होगा, डिस्टर्ब नहीं होगा। अब जो हम बात करते रहे ना ये, क्योंकि हम मेंस में करेंगे हम ज़्यादा डिटेल में ई गवर्नेंस की। तो ई गवर्नेंस के लिए सबसे पहले क्या चाहिए हमें, नेटवर्क, ई गवर्नेंस। तो सबसे पहले क्या चाहिए हमें, नेटवर्क। सरकार के पास नेटवर्क क्या आ गया हम किसके पास, हिमस्वान चला गया। अब उसके बाद हमें चाहिए क्या, कुछ डाटा बड़े सही समय मिलता रहे, सरकार को डाटा तो चाहिए ना। एक तो ऑफिस में जनरेट होता है, दूसरा क्या है हमारे पास, G I S, geographical informatic system. G I S में क्या होगा, satellite based computer and software, तीन चीजें इसमें जी I S में, सैटेलाइट, कंप्यूटर एंड सॉफ्टवेयर। तो एक बढ़िया वाला डाटा कलेक्ट हो जाएगा। अब इसके बाद पहली स्टेज ये, दूसरी स्टेज ये, तीसरी स्टेज में एंड में क्या होगा, कॉमन सर्विस सेंटर, जहां से बेनिफिट कौन लेगा, सिटीजन। क्लियर है ये बात? तो असल में ये ई गवर्नेंस का पार्ट बन रहा है, गुड गवर्नेंस का पार्ट बन रहा है, और effective delivery of public services. तो ये तीन चीजें अगर जोड़ोगे ना तो काफी तक क्या बन जाएगा ये ई गवर्नेंस। अच्छा, इसके ऊपर अब जो जी I S है ना, जी I S वाला है, ये और भी कुछ बनाता है, जैसे मान लो एप्स बनाता है। अब इसके इसको और कौन कनेक्ट करती है, जो सरकार क्या करती है, बहुत सारी ऐप लॉन्च करती है, कुछ पोर्टल्स लॉन्च करती है, वो सारा इसको और कनेक्ट करती है और ज्यादा हेल्दी बनाती है। समझ गए ना बात? तो ये है जी। अब देखो यहाँ पे, तो Himswan national e governance plan के अंदर क्या आता है, department of information and technology Himachal Pradesh इसको काम करता है। और Himswan second secure network connectivity, क्या ये secured network connectivity, all state government department up to block level. तो अब तक कहां तक पहुंच चुका है ये, ब्लॉक लेवल तक। तो ब्लॉक लेवल तक कौन काम कर रहा है आजकल, तो बी डी ओ ऑफिस में जो लगा होगा ना कनेक्शन, वो किसका लगा होगा, हिमस्वान का। और जो हमारी पंचायत में लगा होगा भी वो हिमस्वान का भी नहीं लगा होगा। तो provide efficient electrical delivery of G to G, government to government, G to C, government to citizen. तो गवर्नमेंट टू सिटीजन कहाँ जाएगी, कॉमन सर्विस सेंटर तक। और G to B, G to B क्या मतलब गवर्नमेंट टू बिजनेस, ऐसे सर्विस सर्विस प्रोवाइड करता है। हिमस्वान वाज सेटअप फरवरी दो हज़ार आठ। Now two thousand two hundred forty one government offices across the state are connected through the network. करीब करीब ढाई हजार जो <clears throat> office है वो किससे कनेक्टेड है, नेटवर्क से। और यह multi protocol level switching technology के ऊपर काम करता है। Several government meeting were held functioning during the Covid Covid time इसने और बढ़िया काम किया क्योंकि सारा काम इसके द्वारा होता रहा, के द्वारा, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा। हिमाचल प्रदेश डाटा सेंटर, हाँ एक चीज मैं बताना भूल गया, तो एक क्या बना दिया अलग से। अब हमारे पास डाटा इतना ज्यादा हो गया, बहुत ज्यादा डाटा हो गया ना, उसके लिए क्या बनाना पड़ा, एक डाटा अलग से बनाना पड़ा, डाटा सेंटर। तो to keep government application website running in the event of the power outage, natural disaster on any other disruption. जैसे हम रखते हैं ना कि भाई अपना डाटा हार्ड डिस्क में अलग से कहीं कहीं या दूसरा लैपटॉप बना देते हैं, है ना। इसी तरह से इसका क्या हो गया, Himachal Pradesh data centre. Himachal Pradesh data centre कहाँ पे बनाए हिमाचल ने, दिल्ली में।
हिमाचल ऑनलाइन सेवा पोर्टल, तो डिपार्टमेंट, अब देखो हिमाचल ऑनलाइन सेवा पोर्टल, जैसे हमने पढ़ा था ना एक पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट, तो पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट में तो तेरी सारी सर्विसेज है, बट कुछ सर्विसेज देने की कमिटमेंट सरकार कैसे करती है, ऑनलाइन। तो अब तक कितनी सर्विसेज ऐसी, ये आएगा क्वेश्चन प्री में, छियानवे सर्विसेज ऐसी है जो कि हिमाचल ऑनलाइन सेवा पोर्टल द्वारा क्या मिलती है, ऑनलाइन, ठीक है जी। और अभी कितनी ऐड करी है इसमें और नहीं, इकतीस, और twenty are for horticulture department and three are for urban development, और टोटल कितनी हो गई छियानवे। तो रेवेन्यू, वुमेन, चाइल्ड, इन सबको मिलाकर हो गई। तो ये क्वेश्चन बनता है प्री में। तो हिमाचल ऑनलाइन सेवा पोर्टल, टोटल नंबर ऑफ जो सर्विसेज है छियानवे। एक है ई ऑफिस, ई ऑफिस समझते हो ना आप, जो ऑफिस होता है ई ऑफिस कर दिया है, और paperless office during the year seventy seven department and eighty seven branches क्या बना दिया, ई ऑफिस पेपरलेस मोड पे। C M dashboard, C M dashboard क्या होता है, सी एम के पास जो इन्फॉर्मेशन आती रहती है, और साथ साथ चीफ मिनिस्टर के साथ गवर्नर का अपना है, चीफ सेक्रेटरी का अलग है, डिविजनल ऑफिसर का अलग है, पर है किसमें ये मल्टीलिंगुअल डैशबोर्ड एसडीएमडीसी तक का है। C M dashboard facilitate presentation of real time data on key performance indicators, जो कितना परफॉर्मेंस हुआ है है ना, उसका पूरा डाटा किसके पास रहेगा, सी एम के पास। नेक्स्ट है जी मुख्यमंत्री संकल्प हेल्पलाइन, सुना है आपने क्या है? अब देखो इसका, अगर आपको ग्रीवेंसेस है है ना, जैसे मान लो आप चले गए किसी पेशेंट को लेके आई जी एम सी में, बोला जिसका एम आर आई कराओ, आई जी एम सी वाले ने बोला कि वो है बंद है, मशीन खराब है तीन महीने से, कल से। अब क्या करोगे आप? फिर कल फिर गए आप, वो बोलते जी अभी भी ठीक नहीं हुई। अब देखो आपके पास it could be grievance, मैंने तीन चक्कर लगा लिए, हो सकता सजेशन है डिमांड, आप सजेशन भी दे सकते हो ना, एक काम करो आप कुछ ऐसा करो, और क्या कर सकते हो, private information related government scheme. अब ये चीजें अगर आपने बतानी है किसको लेकर, मशीन को लेकर, तो किस में फोन करोगे आप? हाँ ग्यारह सौ में, ठीक है जी। और ग्यारह सौ में बना प्रॉपर क्या हेल्प, वो कॉल सेंटर। अब इसकी खास बात पता क्या है ना, अगर आपने एक बार ग्यारह सौ में कॉल कर लिया, जब तक आपका ग्रीवेंस रिड्रेसल कंप्लीटली नहीं होता तब तक आपका केस को क्लोज नहीं किया जाएगा, और जब भी क्लोज किया जाएगा जब तक आप हाँ नहीं करोगे। तो इसमें किसको सेंट्रिक बना के कर दिया गया है, जो सिटीजन सेंट्रिक अप्रोच, समझ गया ना बात। तो इसमें क्या कर सकते हो आप, ग्रीवेंसेस रिड्रेसल भी हो जाएगा यहाँ पे, आपकी सजेशन भी सुनाई जाएगी, और private information, provide information related to government scheme, आपको इंफॉर्मेशन भी मिल जाएगी, और escalation to concerned officials for timely resolution. तो जो उसके साथ जुड़े जो लोग होंगे वो क्या करेंगे, उसको टाइमली सॉल्व कर देंगे। Integrated command and control centre, Integrated command and control centre कहाँ बन रहे हैं अभी? शिमला एंड धर्मशाला। इसका मतलब पता क्या हो, देखो जैसे कुछ कुछ ऐसी होती है ऐप्स वगैरह होती है ना सरकार की। अब जैसे मैं बता रहा हूँ आपको कि आ, मौसम खराब है, अब आपको चेतावनी आ रही है कि आज आप गाड़ी में ड्राइव ना करें, घटना घट सकती है, तो कहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी? Integrated command and control centre. ऐसा नहीं मैं यही बात बोलेगा, अगली कोई और बात ही बोल सकता है। आज जो टेम्परेचर इतना बढ़ गया है ना, या कल आपको वहाँ शिमला में कोई मेला लगा हुआ है, वहाँ पे मुख्यमंत्री अपना भाषण देंगे, समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ मैं बात? तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको एक ऐप के माध्यम से क्या होगा, बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो भाई क्या हो रहा है, तो high tech state of the art command and control center are proposed to be set up in Shimla and Dharamshala with the aim to secure convergence of various citizen services at one place. देखो ना क्या होता है, जैसे कि ये गवर्नमेंट कुछ अनाउंसमेंट करना चाहती है, अनाउंसमेंट करना चाहती है ना, अब कभी हेल्थ डिपार्टमेंट अपनी करना चाहता है और वेदर वाले अपने करना चाहते हैं, स्कूल वाले अपनी करना चाहते हैं, तो अलग अलग हो गया सारा। अगर कुछ ऐसा सिस्टम हो कि जो भी गवर्नमेंट गवर्नमेंट को लेकर सूचना होती है तो वो अगर एक ही प्लेटफॉर्म मिल जाए ज़्यादा सही हो जाएगा। अगर आपके पास एक ऐप पड़ी हुई है फोन पे ऐसी, तो आपको हर चीज़ उससे मिल रही है, सही है ना। तो convergence of various citizen services at one place using information and communication as a tool, I triple C would be utilized to capture the data pertaining to the various citizen centric services. बहुत सारे citizen centric जो डाटा है उसको इकट्ठा करेगा real time manner and provide useful information to the public using one city app. अब सरकार चाहती है कि एक सिटी कितनी ऐप रहे, एक रहे। उसका जो भारत नेट को, और भारत नेट का मकसद क्या है, गांव गांव जो पंचायत पंचायत है ना, पंचायत सभी पंचायत तक क्या पहुंचाना है, इंटरनेट। तो ग्राम पंचायत को इंटरनेट से कनेक्ट करना है, provide broadband connectivity to the rural areas और ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क के साथ। और under phase two of Bharat Net one fifty nine report remote gram panchayat are being connected using very small aperture terminal link. Next है जी direct benefit transfer, D B T. समझते ना आप क्या होता है इसका मतलब? डी बी टी में क्या होता है कि सीधा अकाउंट में क्या कर दो, पैसा डाल दो। जैसे होता है ना, जैसे गैस सिलेंडर है आज की डेट से, क्या है वो। Department has identified one forty schemes, one forty scheme वो आइडेंटिफाई कर दीजिए, जिसको क्या कर दो। आ, आपको पता ना पॉलिटी क्लास में पढ़ रहे थे, जैसे आधार वाला बिल था, आधार वाला कार्ड को उन्होंने कैसे पास करवाया, एज अ मनी बिल। क्यों करवाया? क्योंकि जो ये I D B T है वो किससे जुड़ा हुआ है, आधार कार्ड से, तो इसलिए उन्होंने बोला इसको मनी बिल है। सेवेंटी फोर स्कीम सेंटर की और स्टेट की स्कीम को इसमें डाल दिया, जो कि अभी तक कितनी कंप्लीट हो चुकी है, फिफ्टी नाइन। तो फिफ्टी नाइन स्कीम्स का पैसा कहाँ पे आ रहा है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर का, उसमें कई स्कॉलरशिप है, कई सारी चीजें हैं। और नेक्स्ट है the as per the guidelines of the department of expenditure ministry of finance, the D B T for all the scheme is to be routed through the national automated clearing house. ये इसका मतलब क्या हुआ, जैसे ऑटोमेटिक नहीं होता कि आपका पैसा इधर से इधर से कट गया सीधा, जैसे I F S C code type नहीं होता, वैसा समझ लो बस। तो उसको क्या बोला इन्होंने, नेशनल ऑटोमेटेड क्लीनिंग हाउस। और साथ में क्या है, notification under the section seven of the R T act, तो आर टी एक्ट भी इसको इसमें ऐड कर रखा है। Strengthening of the digital infrastructure of the following area of the state help information and technology. तो क्या बना दिया, ई डिस्ट्रिक्ट, पता ना आपको, ई डिस्ट्रिक्ट हो गया। हाई स्पीड सिक्योर नेटवर्क क्या है, हिमस्वान। और एक है वी पी एन कनेक्टिविटी, क्या होता है सुना आपने, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। इसका मतलब क्या होता है, देखो इसका मतलब पता क्या होता है ना, जैसे मान लो आजकल एक टर्म चली है वर्क फ्रॉम होम। अब हो सकता है खासकर कोविड में, अब कोई आदमी कहाँ काम कर रहा है, घर से काम कर रहा है, उसके पास अपना लैपटॉप है, सरकारी लैपटॉप तो नहीं यूज कर रहा होगा उस टाइम वो। अब उसमें क्या हो रहा है कि अगर काम कर रहा होगा वहां से डाटा लीक होने के चांसेस है, हैक होने के चांसेस है। अब ये क्या करेगा, इस वी पी एन सिस्टम के अंदर जो डाटा होगा ना वो उस फिगर में नहीं जाएगा और I P address को रीड नहीं कर पाएगा, है ना, लैपटॉप का उसका, तो वो कोई रीड नहीं कर पाएगा। तो कहने का मतलब क्या है कि इस एंड से जो इन्फॉर्मेशन यहाँ तक जाएगी ना वो रीड नहीं होगी प्रॉपरली, ना उसका I P address read होगा, ना उसकी मेल पता चलेगी, कुछ पता नहीं चलेगा। तो ये क्या कर रहा है बेसिकली, जो डाटा है उसको सेफ एंड सिक्योर कर रहा है। तो आज आने वाला टाइम में यही होगा, क्योंकि जो सरकार भी चला रही है, प्राइवेट कंपनी भी चला रही है, क्या चला रही है काम, वर्क फ्रॉम होम। तो अब एक कंपनी आप खुद समझ लो, कोई बड़ी कंपनी, बड़े घपले हो चुके हैं लॉकडाउन में इस तरह से। एक कोई बड़ी कंपनी है ना, उस कंपनी के सारे एम्प्लॉय कहाँ काम कर रहे कर रहे हैं, घरों पे, और उनके पासवर्ड इजी है, ये है वो है, तो उस वजह से क्या हो रहा है, उनका जो डाटा क्या हो रहा है, लीक हो रहा है। तो इसके लिए भी क्या कर रहा है, secure virtual private networking. Single sign on, ये बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट। सिंगल साइन ऑन का मतलब क्या होगा, जैसे हम देखो आप क्या करते हो, कभी आप भरते हो किसका पेपर, पब्लिक सर्विस कमीशन का, वहाँ आपकी आईडी पासवर्ड मांगता है। फिर अगली बारी भरते हो क्या, सबऑर्डिनेट कमीशन का, वो भी मांगता है। फिर भरते हो आप किसका, यूनिवर्सिटी का। तो अगर आप तीन फॉर्म भर रहे हो ना, तो तीन आईडी पासवर्ड आपको याद रखने पड़ेंगे। अब ये क्या बोलते हैं, काम करता है, जितने भी जहां भी आईडी पासवर्ड की जरूरत पड़ेगी सरकार के लिए, वो एक ही होना चाहिए। इसको क्या बोल दिया हम, single sign on, single user name and password pass password of this portal, online building of online building permission to C D R. जो लोग बिल्डिंग परमिशन लेते हैं ना, बिल्डिंग परमिशन वही नक्शा पास करवाना टाइप, वो कैसे हो जाएगा वो ऑनलाइन। तो आपका सर्वे खत्म।